आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question में पूछा जो free energy चेंज है वो कैसे रिलेटेड है enthalpy और entropy के। ठीक है, वेरी सिंपल, हमें पता है कि वो इक्वेशन जो होती है वो हमारी कौन सी होती है, गिब्स हेलमहोल्ट्ज इक्वेशन। तो देखते हैं वो होती क्या है और वो कैसे आती है। तो हमें पता है जो हमारा चेंज इन एनपी, तो डेल्टा एच किसके इक्वल होता है, change in internal energy plus P delta V, यहाँ पे चेंज इन वॉल्यूम। और हमें पता है जो हमारा फर्स्ट लॉ ऑफ THERMODYNAMICS है वो क्या कहता है, heat transfer Q is equal to delta U plus work done in the case of expansion plus work done in the case of non expansion. Fine. तो देखो इसके बाद क्या होगा, अगर मैं Q को लिख दूं delta U work done expansion के केस में P delta V plus work done non expansion, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये मेरा किसके इक्वल हो जाएगा, फर्स्ट इक्वेशन देखें तो ये मेरा किसके इक्वल हो गया, delta H plus work done non expansion, ठीक है ना। तो यहाँ से आपको पता है हमारा चेंज इन entropy किसके इक्वल होता है, क्यू रिवर्स ऑन हमारा एब्सोल्यूट टेम्परेचर, ठीक है ना। तो अगर मैं यहाँ पे क्यू को क्या लिख दूँ, टी डेस, यहाँ पे क्यू क्या आ गया मेरा टी डेल्टा एस के इक्वल, ठीक है। तो यहाँ ये हो गया टी डेल्टा एस, यहाँ ये हो गया मेरा डेल्टा जी। और जो वर्क डन नॉन एक्सपेंशन होता है वो क्या होती है मेरी unavailability to do the work, और वो क्या होती है मेरी delta G, Gibbs free energy. तो ये किसके इक्वल हो गया डेल्टा जी के। तो डेल्टा जी किसके इक्वल आ गया मेरा delta H minus T delta H, जहाँ पे डेल्टा जी क्या है मेरा चेंज इन free energy, और यही क्या है हमारी गिब्स हेलमहोल्ट्ज इक्वेशन जो हमें रिलेट करती है free energy को किससे, free energy को enthalpy से भी और entropy से भी। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, delta G is equal to delta H minus T delta S, जो गिवन है ऑप्शन नंबर ए में। ठीक है, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।